नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel STC classes में। साथियों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको कहा था कि देखिए देर है अंधेर नहीं है, अंदर से काम किया जा रहा है। अभी अभी अतुल प्रसाद जी का एक ट्वीट सामने आया है, आप लोगों ने वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा होगा तो अभी देख लीजिए। और दोस्तों, हम समझने का प्रयास करेंगे कि इन्होंने जो ट्वीट में कहा है कि तैंतालीस गुने अड़तीस बराबर सोलह सौ चौंतीस योग्यता सूची मतलब मेरिट लिस्ट तैयार करना शामिल है। अभ्यर्थी धैर्य रखें और हमें अपना काम करने दें, अतुल सर। अब सोचिए कि तैंतालीस गुने अड़तीस बराबर सोलह सौ चौंतीस मेरिट लिस्ट क्या हो सकता है। मतलब अगर हम दिमाग लगाएं कि कक्षा नाइन टू टेन में लगभग पंद्रह से सोलह सब्जेक्ट होते हैं, तो इतने सब्जेक्ट में ए, महिला और पुरुष दोनों का अलग अलग मेरिट लिस्ट बनेगा, ये सोचिए। और जितने भी बिहार में कैटेगरी वाइज जो आरक्षण मिलते हैं, जैसे बी सी टू हो गए, ई बी सी हो गए, ई डब्ल्यू एस हैं, एस सी एस टी हो गए, फिजिकल हैंडीकैप हो गए, इस तरह से जितने भी हैं उनका अलग अलग मेरिट लिस्ट बनेगा और उनमें भी महिला और पुरुष का अलग अलग मेरिट लिस्ट बनने वाला है। तो इस तरह से टोटल मिला करके इन्होंने कहा है कि टी आर ई परिणामों की घोषणा, टी आर ई मतलब पूरे BPSC TRE जो एग्ज़ाम हुआ है इसमें जितने भी अभ्यर्थी भाग लिए हैं, चाहे माध्यमिक का हो, उच्च माध्यमिक का हो या प्राइमरी का हो, तो ये सभी में इन्होंने कहा है कि तैंतालीस गुने अड़तीस बराबर होता है सोलह सौ चौंतीस। मेरिट लिस्ट जो है इनको बनाना पड़ रहा है। अभ्यर्थी धैर्य रखें और हमें अपना काम करने दें, अतुल सर ये कह रहे हैं। तो हमने इससे पहले वाले वीडियो में भी कहा था कि देखिए तैयारियां तो हो रही है, भले ही देर हो सकता है लेकिन ज़रूर होगा, थोड़ा सा धैर्य रखिए। तो उस वीडियो के कमेंट में बहुत सारे जो है मतलब क्या स्थिति आ गई है बिहार में, अगर थोड़ा सा लेट होता है ना तो पूरे बहाली को ही सब रद्द करवाने पर तुले रहते हैं। सभी लोग कहता है कि अब बहाली लटक जाएगा, कहाँ लटकेगा? अरे छठे चरण से ज़्यादा लटकेगा। छठे चरण में क्या हुआ था, मेरिट लिस्ट बनने के बाद नियुक्ति पत्र मिलने के लिए, नियुक्ति पत्र पाने के लिए उन लोग को आंदोलन करना पड़ा था, छः महीना के बाद नियुक्ति पत्र मिला था, आप सोच लीजिए। तो छठे चरण से ज़्यादा तो कुछ ऐसा होगा नहीं इस बार, क्योंकि बीपीएससी है, बीपीएससी एग्जाम ली है, थोड़ा सा धैर्य तो रखना पड़ता है ना। तो अभी अभी का ये बहुत बड़ा अपडेट है और हम अभी भी कहेंगे कि विभाग काम कर रही है, काम करने दीजिए। ये इतनी सारी कठिनाइयाँ जो है इनके बीच आ रहा है, तभी तो इन्होंने मैसेज किया है। और जो लोग यूट्यूब वालों से परेशान हैं तो उनको मैं कहना चाहता हूं कि ये सब जो मैसेज आता है ना, यूट्यूबरों की वजह से ही आता है। बहुत सारे यूट्यूबरों का मतलब लाखों में व्यूज जाता है, तो कहीं ना कहीं वे बड़े अधिकारी भी देखते हैं और उसी से इन लोगों को पता चलता है कि शिक्षक अभ्यर्थी परेशान है, तो उनके लिए कुछ ट्वीट किया जाए। और जितने भी यूट्यूबर हैं, कुछ यूट्यूबर ऐसे हैं जो गलत गलत जो मैसेज देते हैं, गलत गलत वीडियो बनाते हैं, उनको छोड़ करके देखिए सारे लोग तो अपने काम में लगे हुए हैं। जैसे ही अपडेट आता है अपडेट बताते हैं, अपने तरह से अपना बात रखते हैं। हम भी रखते हैं अपने यूट्यूब पर, हम भी आपको अपना जो है बात से अवगत करवाते हैं कि अभी क्या होने वाला है, क्या जानकारी है। तो इसका मतलब ये तो नहीं ना है कि हम आपको परेशान कर रहे हैं। कहीं ना कहीं इससे हम लोग आपके हित हित में ही काम करते हैं, क्योंकि देखिए आवाज़ उठता है तो उधर से जो है ट्वीट आता है, मैसेज आता है। ट्वीट आप लोग करते हैं, आवाज़ उठाते हैं तो आपके रिप्लाई में कुछ मैसेज आता है। तो इसीलिए किसी भी यूट्यूबर के बारे में ऐसा मैसेज मत कीजिए कि फर्जी है, ये है, वो है। पहले वीडियो को देख लिया कीजिए, ठीक है। पिछले वीडियो में इस तरह के बहुत लोग कमेंट किए थे कि फर्जी का जानकारी देते रहते हो। हालांकि देखिए जो मैंने बोला उस वीडियो में वहीं आ गया, देख रहे हैं ना, विभाग काम में लगी हुई है, थोड़ा सा धैर्य रखना है। लेकिन इनसे हम आग्रह करेंगे, अतुल प्रसाद जी से हाथ जोड़ के यह जो आग्रह करेंगे हम कि सर एक डेट आप बता देते कि किस डेट में जो है ये रिजल्ट आने वाला है, ताकि थोड़ा सा लोगों को ये विश्वास हो, अपना डेट जानने के बाद ज़्यादा मतलब कि इंतज़ार ना करना पड़े, एक दिल में दिमाग में ये हो जाए कि फलाना दिन को जो है रिजल्ट निकलेगा। तो ये डेट इनके द्वारा दिया जाना चाहिए, ऐसा हम मांग करते हैं। सारे यूट्यूबर जो हैं यही मांग कर रहे हैं कि एक डेट आप दे देते। हाँ मुश्किल है, थोड़ा मेरिट लिस्ट बनाना मुश्किल है, आप काम में लगे हुए हैं ये सभी लोग। इस ट्वीट से, इस संदेश से जाना है। पहले से तो जान नहीं रहा था, पहले से तो बहुत सारे लोग जानता था कि बीपीएससी अपना काम कर दी है, विभाग जो है, शिक्षा विभाग जो है सरकार की तरफ से जो है रोका जा रहा है, ऐसा कुछ नॉलेज जानकारी आई थी, सभी लोग ऐसा बोल रहे थे। लेकिन देखिए बीपीएससी ही अभी काम को पूरा नहीं किए हैं, बीपीएससी के माध्यम से भी काम को पूरा कराया जा रहा है, इस तरह का जो है मैसेज आया है जो आपने देखा। तो इस वीडियो में इतना ही अपडेट था दोस्तों। जैसे ही अपडेट कोई आता है वीडियो बनाने का काम करेंगे। चैनल पे जुड़े हैं तो चैनल से बने रहिए और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।